Hello everyone, my name is Sirvesh and you are watching my YouTube channel तो आज के इस वीडियो में भी आप लोगों को रोज बोले जाने वाले sentences में लेंगे, उनके structures में बताता हुआ चलूँगा grammar के जो rules है, उसके बारे में मैं आपको बताता हुआ चलूँगा तो आपको हिंदी सुननी है, माइन में कोशिश करना, उसको translate करने की वीडियो को pause भी कर सकते हैं और आपको फिर match करना है कि आपका sentence कितना सही है और कितना गलत है तो पहले sentence आप वीडियो को शुरू करते हैं तो देखें पहले sentence है वो जाग रही है, चाहिए, तो जाग रही है तो जाग रही है, तो जाग रही है, तो हम क्या बोलते है, वेक अप, ठीक यह sentence कौन सा है, यह है आपका present continuous sentence, ठीक है, तो present continuous में क्या होता है इस Mr का use होता है और action की first form के साथ ing आती है, चाहिक है तो यहाँ पर she की बार चलिए, शी के साथ आता है is, singular के साथ आएगा is, so she is waking up, she is waking up, क्योंकि यहाँ पर action है wake up, तो action में ing आएगा waking up, so she is waking up, वो जाग रही है, क्या तुम मुझे सुन सकती हो, चीडिक है, क्या तुम मुझे सुन सकती हो, तो यह sentence कौन सा बनेगा, यह सकता है सकती है वाला कैन वाला सेंटेंस बनेगा किसी की शमता कोई चीज़ करने की तागत उस चीज़ के उपर रही है तो क्या तुम मुझे सुन सकती हो अब ये सेंटेंस है कोशन वाला जिसका मैं जवाब हां या नामे दे सकता हूं और क्या भी शुरू में लग रहा है तो ऐसा ज कैन सबसे पहले आजाएगा सो कैन के बाद पर सना आएगा कोन है करने वाला तुम का तुम मुझे सुन सकती हो अगर मुझे बोलना हो नहीं मैं तुम्हें नहीं सुन सकती जैक है इस तरहीगे से तो यहाँ पर ऐसा sentence में confuse हम लोग हो जाते हैं कि यह तो गा यह तो गा है, गी है, पर end हो रहा है, तो will का use होगा, कर सकते हो will का use, लेकिन, will you please look into this, ऐसे हम बोल सकते हैं लेकिन, जो sentence है, ये can वाला गदूया है, तो can you please चाहिए है, जैसे मैं बोलो, भाई, side में हट एका थोड़ा, टो वो जो sentence होते है यह can वाले ही होते हैं क्या तुम side में थठा हट सकते हो तो चया तुम please light के तरफ देख सकती हो यह होगा हमारी formation जिस formation में हम तोड़ेंगे तो क्या तुम please light के तरफ देख सकती हो तो can वाला ही बनेगा can you please अब ये sentence भी वही है जिसका जवाब मैं हाँ या ना मैं दे सकता हूँ और क्या शुरू में लग रहा है तो सबसे पहले helping verb आ जाएगी और फिर person आएगा Can you please look at the light अब look के साथ मैंने वही बताया है अगर किसी चीज में देखने की बात चल रही है तब तो look into, look out इसका हम यूज कर सकते हैं लेकिन अगर किसी की तरफ देखने की बात चल रही हो न So look at ही हम यूज करेंगे तो क्या तुम please light की तरफ देख सकती हो Can you please look at the light Can you please look at the light क्या तुम अपना नाम याद कर सकती हो अब ये same वही sentence है सकता है सकती है वाला और जिसका जवाब मैं हाय नामे दे सकता हो मतलब can से शुरू होगा ये sentence जिसका जवाब मैं हाय नामे दे सकता हो So can you remember your name क्या तुम अपना नाम याद कर सकती हो Can you remember your name Remember के जिख आप recall भी लगा सकते हो अब ये गहाँ है हम कहाँ है जैसे हम बोले या याru यह हम कहा है यह sentence कौन सा है Simple present'll जिसके अंदर is MR का use होता है और कोई action नहीं होता तो हैंपर हम कहा है इसमें कोई action नहीं है लिगंग present की बात चल रहाइए तो simple present sentence हुवा is MR का use होगा हम की बात चल रहाइए so we की बात चल रही है we के साथ लगेगा क्या लगेगा आर लगेगा लेकिन है पर question है हम कहां है चीक है so ऐसी जगा ऐसी चीजों में question वाले sentence में पहले क्या आता है question word आता है तो यहां का question word है कहा where are we so पहले question word आता है फिर helping verb आती है फिर person आता है और अगर कोई action है तो यह sentence simple present वाला हो गई नहीं तो simple present में action नहीं होता so where are we हम कहां है where are we तुम ski के मैदान में गिर गई थी चीक है अब देखो ski चीज action जो होता है वो action है ski ski का मतलब होता है ski का मतलब बरफ पे जो बरफ पे ski करने का sport होता है बरफ पे ऐसे रपटते हैं एक तरीके से तो उसको बोलते है ski अब यहाँ पे जो sentence है वो यह है कि ski करने वाले मैदान में मैंने वहीं बताया ना नी का science आ जाए ski करने वाले तो वहाँ पे skiing का use हुआ समझ रहे हो इस तरीके से तो यह करा है तो ski के ski के मैदान में गिर गई थी मलब ski करने वाले मैदान में जहाँ पे लोग ski करते है तो यह sentence कौन सा है यह sentence है आपका past indefinite चेक है past indefinite क्योंकि past में कोई चीज हुई लेकि impact अभी नहीं है तो यह गिरी थी लेकि अब तो उस मैदान में नहीं गिरी हुई है अब तो बाहर आ गई है so past indefinite का sentence है जिसमें did का use होता है अगर sentence बिल्कुल simple है तो did छुप जाएगा action में और second form बन जाती है action की तो यहाँ पे fall की fell बन गई so you fell down तुम गिर गई you fell down तुम गिर गई थी in the skiing ground ski करने वाले ground में skiing के ground में ठीक है skiing के मैदान में so you fell down in the ski ground तुम skiing के मैदान में गिर गई थी अब यह गरा क्या तुम्हें याद नहीं है क्या तुम्हें याद नहीं है अब यह sentence क्या है यह sentence है मतलब जब हम जैसे वो वाला sentence मैं बताता हूँ जहां पर हम किसे को कुछ करने के लिए बोलते हैं नहीं करने के लिए बोलते हैं तो याद करो या फिर मैं करा हूँ कि इस चीज़ के बारे में तुम्हें याद नहीं है क्या तो don't, ऐसे sentence में do का use होता है जैसे कि मैं बोलो कया तुम उसको बताते नहीं हो तो यह जो प्रेजेंट intimacy वाला sense देता है किया तुम यह चीज़ नहीं करते हो तो मैं तुम्हा तुम्हे याद नहीं है किया तुम्हे याद नहीं रखती हो वो वाला sense आता है यहाँ पर कि मतलब क्या तुम इस चीज को याद नहीं रखती हो इस तरीके से तो क्या तुम्हें याद नहीं है don't you remember don't you remember अगर मैं बोलू कि मुझे याद है so I remember मतलब मैं याद रखता हूँ वो वाला मुझे याद नहीं है I do not remember ठीक है तो लोग यहाँ पर am का यूज कर देते है I am not remember नहीं ऐसा कुछ नहीं आप एक remember एक action की तरह ही आ रहा है so I do not remember मुझे याद नहीं है I remember मुझे याद है ठीक है इस तरीके से तो क्या तुम्हें याद नहीं है तो यह sentence है क्या वाला जिसमें मुझे हाँ या ना में जवाब दे सकता हूँ मैं तो do पहले आ जाएगा अब आप किसको चाहो तो do you not remember बोल दो या फिर don't you remember बोल दो don't know विल्कुल ठीक है so मैंने क्या बनाया don't you remember क्या तुम्हें याद नहीं है क्या हम एक दूसरों को जानते है अब ये तो simple सापका present indefinite sentence ही है जिसमें ताहती है भी आ रहा है तो वो वाला sentence है क्या हम एक दूसरों को जानते है तो ये sentence भी क्या से शुरू हो रहा है हाँ या ना मैं जवाब दे सकता हूँ तो helping बोल पहले आएगी यहाँ पर करने वाला कौन है हम मतलब किसके बारे वाद चलिया हमारे तो ये क्या है plural है प्रूरल के साथ क्या लगता है do तो do सबसे पहले आएगा so do we know क्या हम जानते है एक दूसरे को each other एक दूसरे के लिए हम पर each other का use करते है we don't like each other हम एक दूसरे को पसंद नहीं करते है इस तरीके से तो यहाँ पर यह पूछ रहे है क्या हम एक दूसरे को जानते है so do we know each other अब यह कह रहा है मुझे उसके मस्तिक शेत्र में कोई समस्या नहीं दिख रही है ठीक है ठीक है यह होती है आपकी present continuous की लेकिन हम उसको present indefinite के तौर पर बना देते हैं बहुत होता है ऐसा जैसे कि मालनो मेरा कोई दोस्त है वो अच्छे कपड़े पहन के आया ठीक है बहुत अच्छे सा है और मेरा सामने आया और मैं उसको बूल भाँ यह बहुत अच्छे दिख रहे हो तो यह तो हुआ present continuous लेकिन बना के देखो या तो मैं यह बूल दूँगा you are looking good कि तुम अच्छे दिख रहे हो या फिर मैं आपे simple सा बोल देता हूँ you look good in this dress या इस address में तुम अच्छे दिख रहे हो तो मैंने यहाँ पे present indefinite sentence ही लगाया चेक है लेकिन वो जो sense दे रहा है वो continuous वाली ही दे रहा है अच्छे दिख रहे हो तो मैं चाहता तो यहाँ पे अराम से present continuous ही बना देता लेकिन आप लोगों को सिखाना भी जरूरी है क्योंकि इस तरह की जो चीज़े है न वो आपको बहुत commonly देखने को मिल जाएंगे खासकर English movies में, web series में तो यह चीज़े होती है बोलना तो चाहिए present continuous के sense में लेकिन हम बोल देते हैं present indefinite के sense में कि you look good, चीक है ऐसे कि तुम अच्छे दिख रहे हो यार, चीक है जैसे कि मैं बोल तो this dress doesn't look good on you कि यह dress तुम पर अच्छे नहीं दिख रही है लेकिन मुझे मैंने हिहाँ पर क्या बनाया this dress does not look good on you चीक है तो यहाँ पर मुझे बोलना चाहिए था this dress is not looking good लेकिन मैंने does not लगा दिया तो ऐसी जो चीज़े होती है यहाँ पर आपको typical grammar के पीशे नहीं भागना होता है, आपको sense समझना होता है क्योंकि continuous sentence होता है लेकिन indefinite के form में बना देते हैं जैसे यहाँ पर मुझे उसके मस्तिक्स शेस्त्र में कोई समस्या नहीं दिख रही है ममलब mind के area में, brain के area में मुझे कोई problem नहीं दिख रही है ब्रेइन का छेतर है, ब्रेcakा जो जगा है पर i don't see any problem मुझे कोई problem नहीं दिखती है वो वाला sense बना i don't see any problem तो मैंने प्रेजेटेंट indefinite के form में बनाया है with her brain area अगर इसको ये बोलोगी सर प्रेज़ेंट कॉंटिनियस के फॉर्म में ही बना के दिखाऊ so I'm not finding, I'm not getting इस तरीके से so I'm not finding any problem with her brain area I'm not getting any problem with her brain area लेकिन प्रेज़ेंट indefinite के फॉर्म में मैंने बनाया I don't see any problem with her brain area कि मुझे उसके मस्तिक्स शेतर में कोई परिशानी नहीं दिख रही है इस इस्थिती को TGA कहा जाता है अब ये क्या sentence है ये एक passive sentence है कि कोई चीज़ की जाती है कौन कर रहा है यहाँ पर ये चीज़ कोई जोर दिया ही नहीं है इस चीज़ को ऐसा कहा जाता है तो ये passive sentence होता है तो ये passive sentence किसका है ये passive sentence आपके present indefinite वाला ताहती है वाला तो इस condition में क्या होता है आपका is MR का use होता है और third form आती है action की ठीक है So this condition is called तो is लगा क्योंकि this condition singular है So this condition is called TGA कि इस condition को TGA कहा जाता है इस इस्थिति को TGA कहा जाता है जैसे कि मैं बोलू इसको पीटा जाता है चीक है किसी लड़के की बात कर रहा हूँ मैं और मैं बोलू भाई इसको पीटा जाता है So he is चीक है He is beaten चीक है इसको पीटा जाता है इस तरीके से इस कंडिशन को बुलाया जाता है अब यह गर्ण लंबे टैम की याददास तो बरकरार रहेगी अब लंबे टाइम की याददास क्या होती है long term memory जिसके चोटे memory होती है एक चोटा चोटी सी memory जैसे अबने सुना है short term memory loss एक चोटी सी घड़ी हो जो चोटी सी एक अंतराल की जो memory है वही खतम हो जाती है तो memory के यहाँ पर हम term का use करते है तो लंबे time की यादश बरकरार रहेगी तो यह sentence कौन सा है यह है आपका future indefinite अब intact का मतलब क्या होता है बरकरार इस तरीक से मैं बोल देता है तो यहाँ पर वही sense है कि intact का मतलब होता है किसी वे चीज़ का बरकरार होना तो लंबे time की यादश बरकरार रहेगी the long term memory will stay intact कि मतलब अंचुई इस तरीके से अंचुआ आप उसको ऐसे बोल सकते है will stay intact, बरकरार, अंचुआ बिलकुल वैसा ही उसे अपना नाम और घर का पता याद रहेगा तो यह भी sentence मैंने future indefinite के sense में बनाया है she will remember उसको याद रहेगा her name and home address ठीक है तो उसको क्या याद रहेगा her name, उसका नाम and home address और घर का पता she will remember her name and home address उसे अपना नाम और घर का पता याद रहेगा सब कुछ बिलकुल ठीक रहेगा अब यह जो sentence है सब कुछ बिलकुल ठीक रहेगा यह जो sentence है यह आपको sense खुद ही अपने आप दे रहा है future continuous की कि future में कोई चीज continuity रहेगी ठीक है कि कोई चीज वो चीज हमेशा वैसी रहेगी ठीक है सो यहाँ पर will be का use हम कर देंगे so everything will be perfectly fine will be का use क्यों हुआ क्योंकि यहाँ पर कोई action नहीं है अब मैंने वही चीज बताया है अगर present का sentence है जिसमें कोई action नहीं हो चाहिए कोई action नहीं हो तो वहाँ पर present continuous की helping verb लगती है is mr अगर past का sentence है simple past का जिसके अंदर कोई action नहीं है सो वहाँ पर past continuous की helping verb लगती है जो की क्या होती है was were same अगर future का sentence है जिसके अंदर कोई action नहीं है simple future का sentence है सो वहाँ पर helping verb जो यूज होती है वो future continuous की होती है जो की will be होती है तो यहाँ पर सब कुछ बिल्कुल ठीक रहेगा चीक है तो इसमें कोई action ही नहीं है यहाँ पर मैं सिर्फ एक condition बता रहा हूँ तो will be का यहाँ पर इसलिए यूज होगा अगर आपको future continuous वाले sense में समझ में ना आए तो आप इसको इस sense से समझो everything will be perfectly fine हर चीज बिल्कुल ठीक रहेगी दिक्कत यह है कि उसकी हाल की यादश गायब हो जाएगी अब हाल की का मतलब क्या होता है मतलब फिल्हाल की ठीक है अब फिल्हाल की चीज होती है recent ठीक है recent अब recent चीज़े क्या होती है जो हाल ही में होई है ठीक है recent news जैसे हम बोलता है कि हाल की ही खबर है तो हाल जो मतलब अभी अभी बिल्कुल फिल्हाल की नही नही ताजा ताजा सो वो recent चीज़े होती है चीक है सो दिक्कत ये है अब ये जो sentence है इतना सा दिक्कत ये है अब ये sentence अपने अंदर simple present sentence लेकर चलता है simple present so the problem is the problem is that problem ये है की चीक है so is लगेगा क्योंकि problem singular है the problem is that समस्या ये है की उसकी हाल की यादश्ट गायब हो जाएगी चीक है अब ये sentence कौन सा है ये है future indefinite क्योंकि यहाँ पर action भी है गायब होना यहाँ पर action भी है चीक है so पहला sentence क्या बना future sorry present simple वाला simple present sentence बना पहला the problem is that समस्या दिक्कत ये है की उसकी हाल की यादश्ट गायब हो जाएगी her recent memory will disappear so future indefinite के sentence में क्या लगेगा will so her recent memory उसकी फिलहाल की यादश्ट चीक है या पर उसकी नहीं नहीं यादश्ट जो हाल फिलहाल की चीज़ें हुई है वो वाली यादश्ट her recent memory will disappear वो गायब हो जाएगी तो विल लगेगा यहाँ पर जोब की helping verb उसके बाद action आ जाएगा वो खेलेगा he will so will के साथ action he will play same यहाँ पर उसकी याददास्ट गायब हो जाएगी हर recent memory will disappear disappear का मतलब होता है गायब हो जाना और appear का मतलब के कोई याद नहीं रहेगी हाल के घटनाएं मतलब क्या हुआ recent events आप चाहो तो things भी लगा सकते हो recent things चाहो तो memories भी लगा सकते हो recent memories आपकी call है मैंने यह पर events लगा दिया मतलब जो घटनाएं होती है जो घटित होती है incidents आप लगा सकते हो वो भी बिल्कुल ठीक है so she will have no memory चाहिक है मतलब यह कोई चीज़ याद रखने वाली की बात कर रहे है so future indefinite sentence ही है she will have no memory उसके पास कुछ नहीं होगा क्या नहीं होगा she will have no memory उसके पास कोई याद नहीं होगी of recent events हाल के घटनाओं की तो पूरा sentence क्या बना उसे हाल के घटनाओं की कोई याद नहीं रहेगी कोई याद नहीं होगी वो वाला sense है so she will have no memory of recent events हमें इसमें शामिल है कि वो Finland में क्यों है अब यह जो sentence है यह जो structure है अब ध्यान से समझने के कोशिश करो तो आपको समझ में आएगा इसमें शामिल है यह शामिल रखता है ठीक है तो यह जो sense होता है यहाँ पे हम use करते है including जैसे कि मैं बोलो कि तुम दोरों बहुत शरारती हो दो लड़के है मैंने उनको बोला you both are very naughty यह ठीक है और फिर मैंने तीसरे को बोला including you मैंने इस तरीके से बोला तुम्हें मिलाते हुए तुम्हें इस चीज में मिलाते हुए तुम्हें इस चीज में मिलाते हुए तुम्हें इस चीज में शामिल हो तुम्हें इस चीज में हो इस तरीके से अब जैसे आप बोलो कि including का मतलब यही होता है कि किसी चीज़ को उस चीज़ में मिला देना किसी चीज़ को उस चीज़ में शामिल कर देना so including my elder brother my family members are very supportive मेरे बड़े भाई को मिला के भी मेरी family बहुत supportive है इस तरीके से तो अब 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 इसका use कर सकते हो so इसमें शामिल है कि Finland में क्यों है मलब इसमें ये बात भी है ये बात भी include करती है कि वो Finland में क्यों है so including why she is in Finland तो पूरा sentence जो है she will have no memory of recent events उसको हाल फिलाल की कोई चीज़ याद नहीं रहेगी और इसमें ये भी include होता है इसमें ये भी शामिल है so including why she is in Finland इसमें ये भी शामिल है कि वो Finland में क्यों है so including term का सिर्फ use यहाँ पे इसलिए किया गया इस चीज़ को भी शामिल करते होए इसमें ये भी चीज़ शामिल है अब क्या शामिल है आएगा हमारे परसंड आएगा च्री यह आप डोंव तरीकी से बना सकते हैं व मोन की क्यों है वॉण फिंल्ल्ला है दोने में डोंव फिन्लेंट बना भी ठीक है आप चाहो तो व यह आ इस फीनindest자가 यह बना सकते हो मैंने बताई हुई है we spoken में grammar में आपको ये चीज़े बिल्कुल मिलेंगी कि यहाँ पर बोलना तो चाहिए था कि why is she in Finland लेकिन यहाँ पर मैंने बोल दिया why she is in Finland इस तरीके से हो जाती है ठीक है ठीक next है ऐसे में हमें क्या करना चाहिए एसे में हमें क्या करना चाहिए ठीक है तो इस चीज़ को आप कई तरीके से बना सकते हो in this case what should we do ठीक है in that case what should we do ठीक है in this scenario what should we ठीक है what should we do ठीक है और मैंने एक बिल्कुल आपके लिए एक simple रखा है what should we do then तो हमें क्या करना चाहिए पहले इतना सा sentence पकड़ो कि हमें क्या करना चाहिए तो ये जो sentence शुड वाला है कोई चीज करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए वो वाला sense होता है तो वो should का sentence होता है तो हमें क्या करना चाहिए अब इसका जवाब में हाँ या ना में नहीं दे सकता तो question word वाला sentence है तो पहले क्या आएगा? पहले हमारा आएगा question word so what, उसके बाद क्या आती है हमारी helping word, what should we do spoken में आपको ऐसे भी मिल सकता है what we should do, आपको ऐसे भी मिल सकता है, grammatically गलत है, लेकिन बोलने में बहुत मिलेगा आपको, चीक है, तो grammatically जैसे मैंने यहाँ पर यह वाला sentence बताया था why she is in Finland, why is she होना चाहिए था, same यहाँ पर बोल सकते हैं, why we should like what we should do then लेकिन grammatically गलत होगा, what should we do then, grammatically यह सही है तो ऐसे में हमें क्या करना अब then कहाँ पर मतलब आ गया, तो तो फिर हमें क्या करना चाहिए, चीक है ऐसे में हमें क्या करना चाहिए, तो अगर आपको typical यही लेना है कि ऐसे में के लिए ही बताओ, चीक है so in that case आप यह लगा सकते हो, in that case चीक है, इस condition में, in that condition आप यह लगा सकते हो, चीक है तो आप दोनों मैंसे कुछ भी लगा दो या फिर आपको बिल्कुल simple लगना है तो end में then लगा दो, तो फिर वाला sense आ जाएगा so what should we do then तो फिर हमें क्या करना चाहिए, SMM में क्या करना चाहिए कि आप उसे ठीक कर सकते हो चीक है, sentence कौन सा है can वाला, सकता है सकती है का sense आ गया so can you fix her अब fix जो है ना, आप एक चीज़ ध्यान रखो जो fix है fix एक बहुती casual term होती है चीक है, इसको formally use मत करना, यह बहुती casual term होती है, तो fix का मतलब होता है कोई छोटी मोडी थी चीज़ को ठीक कर देना चीक है, तो sentence कौन सा है can वाला है, और वो sentence है जिसका मैं हा या ना, मैं जवाब दे सकता हूँ तो can सबसे पहले आ जाएगा so can you fix her, चीक है can you make her better, can you treat her इस तरीकी की चीज़े होने चीज़े हैं थी फॉर्मल में, लेकिन थोड़ा मैंने casual form भी रखा इसमें, आप लोगों को सिखाने के लिए, तो fix आप किसी भी चीज़ के लिए लगा सकते हो, यहाँ पर इंसान तक के लिए लगा दिया, can you fix her चीक है, तो क्या आप उसे ठीक कर सकते हो जादा तर जो fix word है ना, यह आपको मशीनों के लिए, छोटी मोटी चीज़ों के लिए ही use होते होए मिलेगा, लेकिन कुछ जगा पर, जहाँ पर बिलुकुल casual चले जाते हैं, बहुत ही natively बोली जाती है, वहाँ पर इंसानों पर भी use कर देते हैं, so can you fix हो क्या आप उसे ठीक कर सकते हैं अब यह गरा हम कुछ नहीं कर सकते चीक है, तो can वाला sentence ही है, हम कुछ नहीं कर सकते we can not do anything या फिर आप इसको ऐसे भी बना सकते हो we can do nothing दोनों sentence बिलुकुल सेम रहेंगे, we can not do anything, हम कुछ नहीं कर सकते we can do nothing, हम कुछ नहीं कर सकते दोनों बिलुकुल सेम रहेंगे अब यह इसना बोला, क्या, what यह सुनने में अजीब लग सकता है चीक है, या फिर यह जह सम बोलते हैं कि भाई, यह थोड़ा अजीब साउंड करेगा यह सुनने में थोड़ा अजीब लगेगा वो वालो जो सेंस आता है, चीक है तो यहाँ पर हम इसको बोलेंगे it may sound strange चीक है, अब sound strange का मतलब क्या है सुनने में अजीब लगना इसमें सब कुछ आ गया, चीक है इसमें सब कुछ आ गया, sound के अंदर ही आ गया, सुनने में कैसा लग रहा है चीक है, it sounds good, जैसे हम यह बोलते है न भाई, sounds good, तो आपने सिर्फ इतना सा बोला, sounds good, यह है आपका present indefinite, so it sounds good में sound के अंदर ड़स छुप गया, कि भाई, सुनने में तो अच्छा लग रहा है, तो है तो यह sentence present continuous का, लेकिन बनाया है मैंने कैसे, present indefinite की format, sounds good, सुनने में अच्छा लगा, सुनने में अच्छा लगता है, सुनने में अच्छा लग रहा है, चीक है, tell me more about this इस तरीके से, so sound अपने में एक बात लेकर चलता है, कि सुनने में वो चीज़ कैसी लग रही है, तो it may, may का मतलब क्या है, 50-50 chance है, can भी लगा सकते हो, अगर आप बहुत ज़्यादा शौर तो will भी लगा सकते हो, it will sound strange, यह अजीब लगेगा सुनने में, चीक है, इस तरीके से, लेकिन मैंने यहाँ पर सैंस लग सकता है, कि सुनने में अजीब लग सकता है, it may sound strange, it may sound strange, लेकिन यह इस्तिति केवल एक दिन की ही होती है, मतलब यह जो condition होती है, यह condition सिर्फ एक दिन की ही होती है, अब आप इसको चुपा के बना दो, है तो यह अपका present indefinite sentence ही, चीक है, और simple sentence है, और singular sentence है, तो does लगेगा और does action में चुपाएगा, तो दो तरीके तो मैंने बता दिये, लेकिन एक तरीका यहाँ पर यह होता है, but the condition यह फिर this condition अब दौनों लगा सकते हो, जो आपको पसंद है वो, this condition is the condition, मैंने यहाँ पर द लगा दिया, but the condition, last, अब यह last क्या है, last का मतलब होता है, कि कोई भी चीज कितने देर तक बनी रहती है, उसका मतलब होता है last, मतलब last का कहीं मतलब होता है, लेकिन एक मतलब यह भी होता है, जैसे long lasting perfume, यह सुना है ना, आपने long lasting deodorants, so long lasting का मतलब क्या होता है, जादा देर तक बने रहना, कि मतलब उनकी खुश्बू है, जो है, वो long lasting है, वो जादा देर तक बनी रहती है, समझ रहे हो, same यहाँ पर, but the condition lasts, अब इसके अंदर dust छुप गया, कि यह बनी रहती है, यह condition रहती है, only for one day, सिर्फ एक दिन के लिए, आप यहाँ पर remain का भी use कर सकते हो, but the condition remains only for one day, जैक है, आप दौनों मैंसे जो चाहो, वो use कर सकते हो, लेकि last मुझे आपको सिखाना था, इसलिए मैंने यहाँ पर last लगा दिया, जैक है, जैसे कि आप बोला सिर्फ आपकी कही वी बाते मेरे दिमाग में बहुत लंबे टाइम तक रहती है, जैक है, so everything what you say, जैक है, everything what you say, last long in my memory, जैक है, वो लंबे साइम टक बनी रहती है, कल सुबह उसकी सारी यादें वापिस आ जाएंगी, जैक है, कल सुबह उसकी सारी यादें वापिस आ जाएंगी, तो इस सेंटेंस को मैंने बनाया है, simple future के form में, जैक है, जिसमें मैंने कोई action नहीं रगा, तो tomorrow morning, कल सुबह, all of our memories will be back, उसकी सारी यादें will be back का मतलब क्यों होगे, वापस होंगी, ठीक है, तो यहाँ पर यह action नहीं है, will be back, यहाँ पर यह will be back की condition बता रहा हूँ, ठीक है, जैसे मैं बूलो I am back, मैं वापस आ गया, अब इसमें action तो है, लेकिन मैंने क्या बनाए, I am back, मैं वापस आ गया, इसके अंदर मैंने जो back को एक condition की तौर पे लिया है, या तो मैं बनाओ कि I have come back, ठीक है, तो यह होगी आपका present perfect वाला, तो यहाँ पर कम मैंने action लगा दिया, I have come back, तो यह तो होगी action के साथ, अगर मैं इसको बिना action के बनाओ, so I am back, मैं वापस आ गया हूँ, ठीक है, तो यह बना दिया मैंने simple present की form में, तो यहाँ पर all of our memories will be back, तो यह मैंने simple future के sense में बनाया है, ठीक है, अगर आप इसको action के form में बनाना चाहो, so all of our memories will come back, तो आप कम लगा दोगे, लेकिन मैंने कैसा बनाया है, simple future के form में, so all of our memories will be back, चीक है, तो यह थे आज के sentences, यह थे आज के structures, I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, कोई doubt हो, कोई confusion हो, comment box में जाओ, वहाँ मुझसे पूछो, वीडियो पसंद दे तो like करो, नए हो, like, subscribe दोना करो, thank you,